नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है अक्षय। आज हम review करेंगे New Hyundai Tucson का। टोटल फाइव कलर्स के अंदर आती है। ये आप अमेज़न ग्रे कलर अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। थ्री वेरिएंट्स आते हैं, प्लेटिनम ऑटोमेटिक, सिग्नेचर ऑटोमेटिक और सिग्नेचर ऑटोमेटिक ड्यूल टोन। ये आप देख रहे हैं सिग्नेचर ऑटोमेटिक, जिसकी प्राइस है thirty one lakh fifty two thousand one hundred rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे HISAR HYUNDAI का। अगर आपको hyundai का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना हो, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दी गए नंबर पर Contact कीजिए, विजिट कीजिए HISAR HYUNDAI। Two engine option देखने को आपको मिलते हैं। एक आपका पेट्रोल 1999 सीसी का four cylinder multi point indirect injection NU petrol B S six engine जो प्रोड्यूस करता है 156 पी एस 6000 आरपीएम पर, और आपको टॉर्क इसमें 192 न्यूटन मीटर का देखने को मिलता है 4500 आरपीएम पर। और दूसरा है आपका डीजल जो है 1997 सीसी का four cylinder common rail direct injection R diesel B S six engine जो प्रोड्यूस करता है 186 पी एस 4000 आरपीएम पर, और आपको टॉर्क 416 न्यूटन मीटर का मिलता है 2000 से 2750 आरपीएम पर। की कुछ इस प्रकार की आपको देखने को मिलती है। की के ऊपर आपको लॉक अनलॉक, होल्ड कर कर बूट ओपन करने का बटन और होल्ड कर कर इंजन स्टार्ट करने का बटन दिया जाता है। क्रोम की आपको गार्निश मिलती है। बैक साइड पर आपको hyundai का लोगो मिलता है और पीछे बटन दिया जाता है जिससे आप अपनी मैनुअल की इस्तेमाल में ले पाएंगे जब आपकी कार की बैटरी डेड हो जाएगी। लेंथ आपको मिलती है 4.6 मीटर, विड्थ आपको 1.8 मीटर, हाइट आपको 1.6 मीटर, व्हील बेस आपको 2.7 मीटर देखने को मिलती है आपकी New Hyundai Tucson के अंदर। सेफ्टी की बात की जाए तो यहाँ पर आपको six airbags, A B S with E B D, E S C, V S M, H A C, D B C, speed sensing door locks, T P M S, rain sensing wipers, electronic shift lock system, park assist, seat belt reminder, engine immobiliser और ड्यूल हॉर्न देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको डार्क क्रोम में फ्रंट ग्रिल देखने को मिलती है जिसे hyundai dark chrome parametric front grille कहता है। ये आपका hyundai का लोगो, उसके नीचे आपको कैमरा प्लेस है। यहाँ पर आपको सिग्नेचर लाइटनिंग देखने को मिलती है। आपको parametric hidden LED DRL positioning lamp देखने को मिलते हैं। उसी के ही नीचे आपको एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिलेंगे। एलईडी स्टैटिक बेंडिंग लैंप्स हैं ये। कनेक्टिंग एलईडी टेल लैंप्स आती है आपको रियर में। आपको फ्रंट में भी पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। यहाँ पर लगेगा आपका टोइंग हुक, ये आपकी number plate, four parking sensor मिलते हैं आपको फ्रंट में। ये आपका दूसरी साइड का एलईडी हेडलैम्प।
फ्रंट बम्पर के ऊपर आपको क्रोम की मॉडलिंग दी जाती है। एयर वेंट है, दोनों साइड मिलते हैं आपको। ये आपके LED hidden positioning lamps, DRL. Front bumper आपको मिलता है ग्रे कलर के अंदर। Hyundai smart sense ADAS है, जिसके अंदर आपको फीचर्स दिए जाते हैं F C W, F C A car, F C A pedestrian, F C A cycle, F C A G T, B C W, B C A, L D W, L D K A, dough, B V M, S C W, L F A, H B A, L V D A, R C C W, R C C A, S V M. Front suspension की बात की जाए तो आपको यहाँ पर दिया जाता है MacPherson strut with gas type suspension. M R F wonder के आपको टायर दिए जाते हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको two thirty five sixty R eighteen one zero three H tyre section देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक दिए जाते हैं। एलॉय के सेंटर में आपको hyundai का लोगो मिलता है और ऐसे दिखते हैं आपके diamond cut alloy wheels. Body coloured आपको ओ आर वी एम दिया जाता है, इंटीग्रेटेड एलईडी टर्न इंडिकेटर के साथ आता है। उसके ऊपर आपको सेटिन फिनिश दी जाती है और नीचे आपको कैमरा प्लेस मिलता है। इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल फोल्डेबल आपको मिरर्स दिए जाते हैं। फ्रंट वाइपर आपको रेन सेंसिंग वाइपर दिए जाते हैं। ये आपका एडास कैमरा। फुल साइज आपको पैनोरामिक सनरूफ दी जाती है। ब्लैक कलर में आपको ग्रैब रेल्स दिए जाते हैं। ब्लैक कलर में आपको शार्क फिन एंटीना दिया जाता है। ए बी सी पिलर आपको पियानो ब्लैक कलर में मिलता है। रिक्वेस्ट सेंसर आपको को पैसेंजर साइड भी दिया जाता है। और ऐसे दिखते हैं आपके बॉडी कलर डोर हैंडल। ये आपकी स्किड प्लेट्स देखिए। कट्स एंड क्रीज का बहुत ही बेहतरीन उपयोग किया गया है न्यू hyundai Tucson के अंदर। देखिए एरोडायनेमिक डिज़ाइन है कार का। बात करते हैं फ्यूल टैंक की। यहाँ पर आपको दिया जाता है 54 लीटर का फ्यूल टैंक। और यहाँ से आप भरेंगे पेट्रोल एंड डीजल, जो भी आपका वेरिएंट होगा।
बात करते हैं रियर सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको दिया जाता है multi link with coil spring gas type suspension. M R F wonder के आपको टायर दिए जाते हैं। रेयर में भी आपको डिस्क ब्रेक मिलती है। टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको two thirty five sixty R eighteen one zero three H tyre section मिलता है। सेंटर में hyundai का लोगो मिलता है आपको और ऐसे दिखते हैं आपके न्यू डायमंड कट एलॉय व्हील्स। ये देखिए आपको सैटिन फिनिश मिलती है। हाई माउंट स्टॉप लैंप है। Rear defogger, rear wiper, rear washer के साथ आता है। यहाँ पर आपको hyundai का लोगो प्लेस मिलता है और ये इसके अंदर है। ये देखिए, आप मेरी फिंगर को देखिए, यहाँ पर मैं टच नहीं कर पा रहा हूँ, ये ग्लास के अंदर है hyundai का logo. Connected LED tail lamps दिए जाते हैं आपको। बहुत ही बेहतरीन इनकी डिज़ाइन है और ब्राइट लाइट है ये। 360 डिग्री कैमरा आता है, ये रेयर कैमरा, उसके ऊपर आपको वाइट लाइट दी जाती है नंबर प्लेट पर गिरने के लिए। ऐसा दिखता है आपका लाइट का साइड लुक। ग्लिटरिंग इफेक्ट के साथ आती है आपकी टेल लैंप्स। ये आपका rear fog light, four rear parking sensor आते हैं। टोइंग हुक लगेगा आपका यहाँ पर और आपको सेटिन फिनिश में मिलता है आपका रियर बम्पर और यहाँ पर प्लेस है आपका एग्जॉस्ट नोट। आइए मैं आपको टेल गेट है उसे ओपन करके दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार से आप ओपन कर सकते हैं, पैर के जेस्चर से भी आप ओपन कर सकते हैं, की से ओपन कर सकते हैं और गाड़ी में बैठे हुए वहाँ पर भी आपको बटन दिया हुआ है आगे, वहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। हाइड्रोलिक्स मिलते हैं आपको यहाँ पर, पार्सल शेल्फ मिलती है आपको। इसकी क्वालिटी भी बहुत बेहतरीन है, मैं आपको लगा कर दिखा देता हूँ। पार्सल शेल्फ के ऊपर आपको वाइट स्टिचिंग दी जाती है। यहाँ पर लगेगी आपकी पार्सल शेल्फ, ये देखिए। रेयर सीट जो मिलती है आपको sixty forty split seat function आता है। बात करते हैं बूट स्पेस की, यहाँ पर आपको दिया जाता है कुल 540 लीटर का आपको बूट स्पेस दिया जाता है। यहाँ पर आपको लाइट दी जाती है, 12 वोल्ट पावर सॉकेट दिया जाता है, हुक दिया जाता है आपको।
और यहाँ से आप लीवर को खींचकर अपनी जो सीट है उसे फोल्ड कर पाएँगे बूट कैरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए कुछ इस प्रकार से। ये देखिए, फ्लैट फोल्ड हो जाती हैं सीट्स आपकी, आपका कुछ इतना बूट स्पेस बढ़ जाता है। यहाँ पर आपको सब वूफर दिया जाता है, हुक दिया जाता है। स्पेयर व्हील आपको यहाँ पर प्लेस है। स्पेयर व्हील के टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको यहाँ पर दिया जाता है 135 80 R seventeen tyre section. Speed limit आपको 50 टू 80 की दी जाती है इसके ऊपर। स्टील व्हील आता है ब्लैक कलर में, थोड़ी सी स्पेस आपको साइड में दी जाती है, देखिए यहाँ पर भी स्पेस मिलती है आपको। अगर आपको टेल गेट बंद करना है तो आपको यहाँ पर बटन दिया जाता है और बाकी हैंडल भी दिया जाता है जिससे आप इसे खींच कर बंद कर सकते हैं। वन टच से ही आपका टेल गेट बंद हो जाएगा और सॉफ्ट क्लोज के साथ बंद होता है। ड्राइवर साइड डोर पर चलते हैं। यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर दिया जाता है और मैनुअल की लगाने के लिए आपको होल दिया जाता है इसी के अंडर। इसे खोलते हैं हम अब। खोलने के बाद आप ये देखेंगे कि ये बहुत ही वाइड ओपन होता है जिससे आप इन एंड आउट ईजिली हो सकते हैं कार के अंदर। थ्री इंटीरियर ऑप्शन मिलते हैं आपको, ब्लैक, लाइट ग्रे और मैनेगल। ट्विटर मिलता है आपको यहाँ पर और यहाँ पर आपको दिए जाते हैं टू मेमोरी सीट के फंक्शन। पियानो ब्लैक फिनिश, उसके ऊपर आपको सेटिन फिनिश दी जाती है। ये आपको फैब्रिक मिलता है यहाँ पर। ये आपका हार्ड प्लास्टिक, सेटिन में आपको डोर लीवर दिया जाता है। ये आपके ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, लॉक एंड लॉक करने के लिए आपको बटन दिया जाता है और power window up and down करने के लिए आपको बटन दिया जाता है। यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस, पियानो ब्लैक फिनिश और ये आपको दिया जाता है सॉफ्ट टच, उसके ऊपर आपको दी जाती है black stitching. One litre bottle holder दिया जाता है आपको यहाँ पर। बोस का आपको स्पीकर दिया जाता है यहाँ पर। और ये आपकी स्कर्फ प्लेट जिस पर टुक्सान लिखा हुआ मिलता है आपको। Ten way electronically power adjustable आपको ड्राइवर सीट मिलती है और एट वे आपको इलेक्ट्रॉनिकली पावर एडजस्टेबल को पैसेंजर सीट मिलती है। यहाँ पर आपको डेड पेडल, आपकी ब्रेक एंड रेस दी जाती है। ये आपको बोनेट ओपन करने का लीवर और यहाँ पर आपको मिलती है light grey leatherette upholstery, satin finish, adjustable headrest, ventilated seats आती हैं, हाइट एडजस्टेबल आपको सीट बेल्ट मिलती है। यहाँ पर आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ और आपका बूट ओपन करने के लिए बटन और उसी के साथ आपको लाइट एडजस्टमेंट के लिए स्क्रॉलर दिया जाता है।
आइए अंदर चलते हैं कार के। डोर को बंद कर लेते हैं अब हम। ये आपको सॉफ्ट टच दिया जाता है, ये आपको फैब्रिक फिनिश दी जाती है यहाँ पर। ये आपका एसी वेंट सेटिन फिनिश, और ये देखिए आपको यहाँ पर भी सॉफ्ट टच दिया जाता है। ये आपका स्पीकर, ये आपका AC vent, satin finish, fabric touch, soft touch. Glove box open करते हैं अब हम। कोल्ड ग्लव बॉक्स दिया जाता है, डीप स्पेस है और आपको लाइट दी जाती है जो कि येलो कलर के अंदर आती है। इसे ओपन करते हैं अब हम। यहाँ पर आपको मिलता है वैनिटी मिरर को पैसेंजर साइड, और ये पूरी तरह ओपन होता है। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। बहुत ही बेहतरीन फंक्शन, hyundai को इसके लिए थम्स अप। इसे बंद कर देते हैं अब हम। ड्राइवर साइड भी आपको वैनिटी मिरर दिया जाता है और ये पूरी तरह ओपन होता है। यहाँ पर भी रूफ पर आपको लाइट प्लेस की जाती है जो कि येलो एलईडी लाइट है। ये देखिए को पैसेंजर साइड भी आपको दी जाती है लाइट। ये आपकी लाइट ऑन करने का बटन, वाइट लाइट दी जाती है। सन रूफ, सन शेड ओपन करने के लिए आपको बटन मिलता है यहाँ पर। सन रूफ इसलिए ओपन नहीं हुई क्योंकि गाड़ी अभी ऑफ थी। गाड़ी ऑन करने के बाद आपकी सन रूफ ओपन होगी और सनशेड भी साथ में। वन टच से ही आपकी जो है सनशेड ओपन हो जाती है और सनरूफ भी। ये देखिए पहले आपकी सनशेड ओपन होगी, उसके बाद आपकी सनरूफ ओपन होगी। और कुछ इतनी ये वाइड ओपन होती है ये। कृपया करके चलती गाड़ी से इससे बाहर ना निकले, वो सेफ नहीं है आपके लिए। हमारी बात को माने, धन्यवाद। सनरूफ बंद कर कर अब हम आगे की वार्तालाप करेंगे। पहले इसे बंद कर देते हैं अब हम। बहुत ही बड़ी आपको सनरूफ दी जाती है।
ये आपका लाइट ग्रे कलर में आता है, सनशेड, और यहाँ पर भी आपको लाइट दी जाती है, मैं बताना भूल गया था। यहाँ पर आपको मिलता है आपका एसओएस बटन, उसी के नीचे आपको दिया जाता है आपका इलेक्ट्रॉनिक आईआरवीएम। सेंटर में आपको दिया जाता है एसी वेंट, क्रोम की फिनिश, चारों तरफ आपको डार्क क्रोम दिया जाता है, हैजार्ड का बटन, टॉपर, floating touch screen infotainment system दिया जाता है जो कि 10.25 इंच का है। ये आपको शो करता है आपका map, navigation, phone, phone projection, voice memo, climate, velvet mode, quiet mode, radio, media, blue link setting, Apple CarPlay, Android Auto आपको वायरलेस शो करेगा। क्वाइट मोड के अंदर आप क्वाइट जो है कर सकेंगे। वेलवेट मोड उसके लिए आपको ब्लू लिंक सर्विसेज ऐप से कनेक्ट करना पड़ेगा। ब्लू लिंक के अंदर आपको share destination, calendar, weather, sport, vehicle diagnostics, blue link setting देखने का ऑप्शन मिलेगा। और आपको यहाँ पर डिस्प्ले में vehicle off, navigation, sound, device, vehicle के अंदर आपको driver assistance, cluster, climate, seat, light का ऑप्शन देखने को मिलता है। ड्राइवर असिस्टेंस के अंदर आपको warning timing, volume, door, forward safety, lane safety, blind spot safety, parking safety का ऑप्शन देखने को मिलता है। क्लस्टर के अंदर आपको brightness, select theme, service interval, reset, और यहाँ से आप जो है डैशबोर्ड की ब्राइटनेस अप एंड डाउन कर पाएंगे। Service interval, reset fuel economy, content selection यहाँ से कर पाएंगे आप। अब हम आगे बात करते हैं सीट के अंदर आपको seat position, change alert, climate के अंदर आपको internal air circulation, automatic ventilation, defog, defrost option आपको यहाँ पर दिया जाता है। और इससे बात करें आगे, अब हम सीट के अंदर सीट पोजीशन, चेंज अलर्ट दिया जाता है। सीट एक्सेस आपको यहाँ से देखने को मिलेगा और उसी के नीचे आपको लाइट्स का ऑप्शन मिलता है। ड्राइवर सीट के अंदर आपको एक्सटेंडेड, नॉर्मल और ऑफ यहाँ से आप कर पाएंगे। ड्राइवर सीट आपकी लंबार्ड सपोर्ट के साथ आती है न्यू hyundai Tucson के अंदर। लाइट के अंदर आपको एम्बिएंट लाइट का ऑप्शन मिलता है। 64 कलर्स के अंदर आपको इमिट लाइट मिलती है। One touch turn indicator brightness आपको कम करनी है, ज़्यादा करनी है। कलर की बात करें तो यहाँ पर आपको polar white, moon white, ice blue, ocean blue, jade green और ऊपर करेंगे तो आपको orchid green, fuchsia yellow, sunrise red, aura purple, lightning violet और कस्टम कलर करने के लिए ऑप्शन दिया जाता है। आपको कस्टम कलर अगर आपका सेलेक्ट करना है तो यहाँ से कर पाएंगे आप कुछ इस प्रकार से। एम्बिएंट लाइट आपको कहाँ कहाँ शो होगी ये मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो आपकी यहाँ होगी, देखिए अब मैं आपको कलर चेंज करके दिखा रहा हूँ। Purple blue pink, purple blue pink कुछ इस प्रकार से हो रहा है। ये देखिए मैं इसे स्क्रॉल कर रहा था अभी। डोर के अंदर आपको auto lock, auto unlock, power tailgate opening speed, power tailgate opening height, smart tailgate देखने का ऑप्शन मिलेगा। कन्वीनियंस के अंदर आपको rear occupant alert, wireless charging system, auto rear wiper का ऑप्शन मिलता है। वॉइस रिकॉग्निशन भी आता है यहाँ पर और नेविगेशन भी आपको सपोर्ट करेगा ये। साउंड के अंदर आपको premium sound, dynamic speed consumption, volume, position आपको कहाँ पर सेट करनी है ये, equaliser, guidance, radio noise control. Guidance के अंदर आपको navigation voice guidance, navigation alert, navigation during phone calls, navigation prioritised, mute navigation guidance, radio noise control आप यहाँ से कर पाएंगे। ड्राइवर असिस्टेंस के अंदर आपको drive safety, parking safety, priority high, low, medium करनी है। कनेक्टेड डिवाइसेस के अंदर आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले देखने को मिलेगा। यूज़र प्रोफाइल के अंदर आप गेस्ट हैं या अपनी प्रोफाइल है वो सिलेक्ट कर पाएंगे। स्पोकन लैंग्वेजेस, जनरल सेटिंग के अंदर आपको version, system, date, time, language, keyboard यहाँ से सिलेक्ट कर पाएंगे। लैंग्वेज के अंदर आपको हिंदी, मराठी, इंग्लिश, गुजराती, पंजाबी, कोरियन ये लैंग्वेजेस मिलेंगी। यहाँ पर आपको बटन दिए जाते हैं सेटअप का, मीडिया का, रेडियो का, सीक का, ट्रैक का, स्टार का, नेविगेशन का, मैप का, वॉल्यूम अप एंड डाउन और स्विच ऑफ करने के लिए स्क्रीन को button. Dual zone climate control AC आता है।
Ambient light, USB type A port, 12 volt power socket, उसी के साथ आपको दिया जाता है यूएसबी टाइप ए पोर्ट। और यहाँ पर आपका प्लेस है वायरलेस चार्जिंग पैड, ये देखिए, उसी के साथ थोड़ी सी स्पेस। और ये आपका 8 speed automatic transmission gear box, उसके सराउंडिंग में आपको दी जाती है क्रोम की गार्निश, लेदरेट टच है, पियानो ब्लैक फिनिश है। साथ में आपको दिए जाते हैं कप होल्डर्स। यहाँ पर यहाँ पर आपको 360 डिग्री कैमरा मिलता है देखने को, ये देखिए, front view, back view, side view, rear camera आपका एडेप्टिव गाइडलाइंस के साथ आता है। कैमरे की ब्राइटनेस अगर आपने कम ज़्यादा करनी है वो कर पाएंगे आप। Hill hold, parking brake, auto hold function के साथ आती है। ये आपकी piano black finish, ventilated seat on off करने के लिए आपको बटन दिए जाते हैं। ड्राइवर एंड को पैसेंजर साइड के यहाँ पर आपको बटन मिलता है। ये आपका आर्मरेस्ट जो कि खुलता है और डीप स्पेस दी जाती है जहाँ पर आप अपना सामान रख पाएंगे। सॉफ्ट टच के साथ आता है, वाइट स्टिचिंग, और ऐसे दिखता है आपका स्टीयरिंग व्हील। लेदरेट टच के साथ आता है आपका स्टीयरिंग व्हील। ब्लैक स्टिचिंग मिलती है आपको। यहाँ पर आपको सेटिन फिनिश मिलती है, ये देखिए। और यहाँ पर आपको लीवर दिया जाता है जिससे आप स्टीयरिंग व्हील को टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्ट कर पाएंगे। सेंटर में आपको hyundai का लोगो मिलता है और यहाँ पर आपको मिलते हैं आपके lane keep assist, cruise control off and on करने के लिए बटन, और साथ ही एमआईडी के आपको बटन दिए जाते हैं यहाँ पर। ये आपके लाइट्स के कंट्रोल के बटन यहाँ पर दिए जाते हैं और ये आपके वाइपर्स के कंट्रोल यहाँ पर दिए जाते हैं आपको। लेफ्ट साइड पर आपको कॉल उठाने, काटने, म्यूट करने के लिए बटन दिया जाता है, मोड सेलेक्ट करने के लिए बटन दिया जाता है। सेंटर में आपको hyundai का लोगो मिलता है क्रोम के अंदर, हॉर्न का button, S R S airbag की ब्रांडिंग। यहाँ पर आपको 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया जाता है जो आपको शो करता है आपका fuel, kilometres, distance to empty low fuel indications.
Speed, RPM, attention level, आपका temperature, driver information, average, accumulated info, compass, tyre pressure monitoring system, urea level जैसे कई फीचर्स ये शो करेगा आपको। साथ ही साथ seat belt reminder, battery indication और आपको कूलेंट टेम्परेचर भी शो करेगा ये। और ऐसे दिखता है आपका डैशबोर्ड। आइए अब हम चलते हैं रियर पैसेंजर साइड सीट पर। उससे पहले मैं अपनी जो सीट है उसे एडजस्ट कर लेता हूँ। मेरी हाइट है 5.8 फीट। डोर ओपन करते हैं अब। यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको बहुत ही वाइड डोर ओपनिंग मिलती है, जिससे आप इन एंड आउट हो पाएंगे ईजिली। ये आपका soft touch, satin finish, piano black finish, उसी के नीचे आपको फैब्रिक फिनिश दी जाती है। और ये आपका सॉफ्ट टच, यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच मिलता है। Black stitching, piano black finish, window up and down scroller, lever satin finish के अंदर, 1 लीटर बॉटल होल्डर, बोस का स्पीकर, और यहाँ पर आपको स्कफ प्लेट दी जाती है जिसके ऊपर आपको Tucson लिखा हुआ मिल जाएगा। ऐसी दिखती है आपकी rear passenger side seat. 3.8 seat belt के साथ आती है। आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट है। एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट दिए जाते हैं। सेंटर पैसेंजर के लिए भी आपको हेडरेस्ट मिलता है, वो भी एडजस्टेबल। और यहाँ पर आपको आर्म रेस्ट दिया जाता है ट्विन कप होल्डर के साथ। देखिए इतना आपको नी रूम मिलता है। Magazine holder, under thigh support भी बहुत ही अच्छा है। हेड स्पेस की बात की जाए तो आपको इतना हेड स्पेस मिलता है। देखिए 6.5 फीट का पर्सन इजीली यहाँ पर बैठ सकता है। ग्रैब रेल्स दिए जाते हैं, वाइट लाइट, दूसरी साइड आपको ग्रैब रेल्स मिलता है, लाइट मिलती है और आपको हुक दिया जाता है। रेयर एसी वेंट है, सैटिन फिनिश के अंदर आपको नोब दिए जाते हैं।
दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट मिलते हैं आपको यहाँ पर। हम्प की बात करें तो मिनिमल सा हम्प है, ज़्यादा नहीं है। थ्री पर्सन ईजिली यहाँ पर सिट कर सकते हैं। और ऐसा दिखता है आपका डैशबोर्ड। बताइए कैसी लगी आपको new Hyundai Tucson Amazon grey colour के अंदर कमेंट सेक्शंस में। अगर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आने वाली बेहतरीन वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, भारत माता की जय।